अस्सलाम वालेकुम, कैसे आप सब लोग? उम्मीद करते हैं खैरियत से होंगे। आज मैं kaddu ka sherwa बना रहा हूँ, चलो बनाएंगे। यह है आधा किलो हड्डी वाला गोश्त है मेरे पास। मिर्ची है 2 चम्मच, हल्दी है आधी चम्मच, अदरक लहसुन का पेस्ट 3 चम्मच, 2 चम्मच नमक 2 चम्मच है। इसको अच्छे से मिक्स करके रख लेंगे। इसमें अच्छा गोश्त में मसाला मिल जाता है, टेस्ट अच्छा आता। ये मसाला अच्छा इसमें मिक्स कर लिए। इसको आधे घंटे के लिए ढक के रख देंगे। मसाला मैरिनेट हुए तक। ये खोपरा है 50 ग्राम, ग्रेटेड खोपरा है, घसे हुआ है। इसको भून लेंगे आहिस्ता आहिस्ता करके। खोपरे में 1 चम्मच तेल डाल देंगे। खोपरा अच्छा कड़क होता, क्रिस्पी क्रिस्पी बनता और जल्दी पीसे जाता। इसको अच्छे से भून लेंगे। भून के पेस्ट बनाना है इसका। मैं पेस्ट बना के बताता हूँ। ये कुकर गरम हो गया, मैं इसमें तेल डाल रहा हूँ। सालन की तैयारी करेंगे। गोश्त मैरिनेट हो गया, तेल गरम हो गया। इसमें 3 डली प्याज है, ये ऐड कर देंगे। इसको अच्छा ब्राउन होने तक तल लेंगे। प्याज अच्छी गुलाबी कलर की होगी, अच्छे से तले हुई प्याज। अभी जो मैरिनेट किया हुआ है गोश्त, ये इसमें ऐड कर देंगे। इसको फुल फ्लेम पे भूनना है। 5 मिनट तक अच्छे से भून लेंगे इसको। ये अच्छा भुनेगा 5 मिनट तक का मैं भूनते रहा इसको। और ये जो खोपरा बताया था आपको वीडियो के स्टार्टिंग में भुने थे, उसका पेस्ट बना के इसमें ऐड कर दें। इसको अच्छे से भून लेंगे खोपरे के पाउडर को, ये खोपरे के पेस्ट को एक 5 मिनट के लिए ऐसे भून लेंगे। आधा चमचा जीरा पाउडर है, आधा चमचा धनिया पाउडर है, आधा चमचा गरम मसाला पाउडर है, ये भी इसमें ऐड कर देंगे। 1.25 किलो टमाटर है, 4 से 5 हरी मिर्ची है, इसमें ये भी ऐड कर देंगे।
इसको भी 5 मिनट तक के भून लेंगे ऐसे। मैं कहने दही है 1 कप, छोटी कप है, 1 कप दही है, ये भी ऐड कर देंगे इसमें। इसको भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये दही, प्याज, ये दही भी और टमाटर अच्छे से मिक्स हो गए इसमें।
टमाटर।
अब गलने के लिए इसमें थोड़ा सा 1 गिलास पानी डाल देंगे। 1 गिलास पानी डाल के इसको कुकर का ढक्कन लगा के एक 4 से 5 सीटी आने तक के फुल फ्लेम पे रख देंगे। ये कुकर खोल दिया मैं। अब इसको देखेंगे, सब गल गए, गोश्त भी और टमाटर भी गल गए। इसको अच्छे से ऐसे पकाएंगे और थोड़ी देर के लिए इसको पकाएंगे, 5 मिनट ऐसा भून भून के पकाएंगे। इसको 5 मिनट हो गए भूनते भूनते। अब अच्छा ऊपर इसमें तेल आ रहा। अब ये टाइम पे एक कद्दू है, छोटा सा कद्दू था मेरे पास, ऐसा कट करके रख लिया मैं, ये भी इसमें डाल देंगे। इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे
यहाँ अम्मी की मसालेदार डिकाशन बन रही। किसी दिन अम्मी इंशाल्लाह इसकी भी रेसिपी बताते।
इंशाल्लाह। इसमें थोड़ा कोतमीर पुदीना डाल देके इसको 1 सीटी आने तक लगा देंगे। स्लो फ्लेम पे रखेंगे, 1 सीटी आना इसमें।
ये अम्मी की डिकाशन रेडी हो गई।
अदरक और गुड़।
आप लोग कमेंट्स करिए।
चलो इसमें देखें ये कद्दू भी गल गया अच्छे से। अब इसको एक 5 मिनट के लिए भून लेंगे, थोड़ा पानी सूख जाना ये। उसके बाद मैं आपको दिखाता हूँ। अच्छा गल गए कद्दू। इसको भून दिया मैं, 5 मिनट से भून लूँ। अब इसमें नमक ऐड करेंगे, मेरे को नमक की ज़रूरत है, आप देख लो नमक की ज़रूरत है तो नमक डाल दो इसमें। अब जो मैं इसमें दही डाला ना, आप दही की जगह इमली का खट्टा भी मत के डाल ले सकते इसमें। आपको जितना ज़रूरत है उतना इसमें पानी डालेंगे। आप ऐसे भी रख ले सकते, चावल रोटी के साथ खा सकते या शेरवा भी बना ले सकते। अब मैं इसमें शेरवा बना रही हूँ, मेरी ज़रूरत के हिसाब से मैं इसमें शेरवा बना रही हूँ। इसमें मेरे हिसाब से मैं पानी डाल लिया, आप नमक चेक कर लो। ये करियापक है, थोड़ा सा कोतमीर पुदीना है, इसमें ये भी ऐड कर देंगे। 1-2 मिनट के लिए ऐसा पकने देंगे, जो पानी है वो पक जाता अच्छा। इसको 2 मिनट के लिए मैं ढाक के रख देती हूँ, उसके बाद मैं आपको दिखाऊँ।
2 मिनट अच्छा पक गया ये शेरवा। अब इसको सर्व करने के लिए तैयार हो गया, खाने के काबिल हो गया। मैं आपको सर्व करके दिखाती हूँ। माशाअल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, आज मेरे दस्तरखान पे kaddu ka sherwa बना, बहुत टेस्टी बना, बहुत मज़ेदार बना। आप एक बार ज़रूर ट्राई करके देखिए। ये थोड़ा अलग बना हुआ है, आप ऐसे ही बना के देखिए। कद्दू के शेरवे तो बहुत बनते हैं, मगर इसका तरीका अलग है। एक बार ये भी बना के देखिए। मेरे चैनल को शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। दुआओं में याद रखिए। अल्लाह हाफिज़।